हलो दोस्तों, ये कहानी एक जोल नाम के लड़के के उपर है, जो अपने पेरेंस के बाहर जाने के बाद लड़कियों को घर बुला बुला कर खुब मज़े करता है और आगे इस मूवी में क्या क्या करेगा हम स्टोरी में देखेंगे इस फिल्म का नाम है रिस्की बिजनेस जो 1983 में रिलीज हुई थी मूवी शुरू होती है और हम जोल को देखते हैं जो स्कूल से अपने पडोसी के घर चला जाता है घर का दर्वाजा खुला था इसलिए वह अंदर चला जाता है और बात्फरूम में आवाज सुन बात्फरूम में चला जाता है वह देखता है एक लड़की नहा रही होती है अब वह लड़की जोल को देख बोलती है क्योंकि उसे पता चल चुका था कि जोल के पैरेंस घर पर नहीं है फिर वो दोनों जोल के रूम में जाकर टपाटप करने लगते हैं अब जोल उनकी आवाजे सुन इरिटेट हो जाता है और अपने डैट की कार लेकर बाहर चला जाता है अब अगले शीन में जोल का दोस्त उससे करता है कि तुमारा घर खाली है इसलिए हमें इस चीज का फायदा उठाना चाहिए अब वा आज रात को एक लड़की बुक कर लेता है जोल उस पर बहुत गुस्सा करता है फिर वो उसी नमबर पर फोन करके लड़की की बुकिंग कैंसिल करना चाहता है पर वो नमबर नहीं लगता है अब रात को दर्वाजे की बेल बसती है और दर्वाजे पर लड़की के जगए एक लड़का लड़की के गेट अप में आता है अब वह गुष्से में अपने दोस्त को फोन करता है और उसका दोस्त करता है मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता हूँ फिर वो दर्वाजे पर खड़े बेटे को जाने को बोलता है अब वो जाने से पहले अपना सर्विस चार्ज मांगता है अब जोल को अपनी जान छुडाने के लिए उसे पैसे देने पड़ते हैं अब जाते जाते वो जोल को एक लड़की का नंबर देता है और कहता है तुम इसे फोन कर लेना ये तुम्हें चरम सुप दे देगी अब जोल उस नमबर पर फोन करके एक लड़की को बुला लेता है अब थोड़ी देर बाद वहां पर लारा नाम की लड़की आती है उसे देखते ही जोल उस पर तूट पड़ता है और वो दोनों पूरी रात टपा टप करते हैं अब अगले दिन लारा जोल से अपने सर्विस के 200 डालर मांगती है और जोल के पास एक डालर भी नहीं होता है अब जोल पैसे लेने बैंक जाता है और पैसे लेकर वापस आता है तो देखता है लारा वहां से जा चुकी है और उसके माम की बहुत महेंगी चीज ले ले चलो क्योंकि मेरा मेनेजर मेरे पीछे पड़ा हुआ है अब जोल लारा से बोलता है पहले तुम मेरी मॉम की चीज वापस करो तब मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा लारा बोलती है मैं तुम्हें वह पापस कर दूंगी अभी तुम मुझे यहां से लेकर चलो जोल गारी बगाता है और लारा का मेनेजर उसका पीछा करने लगता है फाइली जोल उसे चक्मा दे ही देता है जोल लारा से पूछता है मेनेजर तुमारे पीछे क्यों पड़ा था तब वो बोलती है उसने मेनेजर से पैसे उधार लिये थे अब लारा पूछती है क्या वो आज रात उ एब जोल जारा होता है तो ला्रा से जाने को कहता है। की दोस्त को घर से बाहर निकाल देता है बाहर निकलते ही लारा का मैनेजर आ जाता है इसलिए वो दोनों भाग कर फिर से जोल के घर चली आती है फिर मैनेजर जोल को धंकी देता है कि तुम्हें हमारे बीच में नहीं आना चाहिए और वहां से चला जाता है फिर घर में लारा जोल को बोलती है वो कुछ दिन तक यहीं पर रहेगी और उसके पेरेंट्स के आने से पहले यहां से चली जाएगी अब रात को लारा और जोल राइप पर जाते हैं तो लारा करती है तुम्हारे सारे दोस्त बहुत अमीर है तो तुम क्यों नहीं अपने घर में एडल्ट कर रही है तभी अगले सीन में एक टैजडी हो जाती है जोल की कार अपने आप सड़क कर पानी में गिज जाती है अब वो पल्सान हो जाता है क्योंकि यह कंस कि сегодня डरा की लिक्शन आपकार रिपेरिगने जाती है तो जोल को बहुत पैसों की जौरण पड़ती है पर जोल अपने अपने कांटेक्ट को यूज करके अपना बिजनेस सुरू कर देते हैं और जोल के घर कस्टमर और लड़कियों की भीड लग जाती है अब अगले शीन में हम देखते हैं लारा जोल के पास आती है और काती है हमने बहुत से पैसे इकटे कर लिये और तुम आगे जाकर बहुत अच्छे बिजनेसमेन बन सकते हो अब जोल और लारा के अंदर भी संसनी चड़ती है और वह टपा टप करने के लिए ट्रेन में चड़ जाते हैं वहाँ जैसे ही ट्रेन खाली होती है वो एक दूसरे पर तूट पड़ते हैं अब जोल डैट की कार रिपेर करा कर घर लाता है अब जोल जैसे ही घर आता है तो देखता है उसके घर का सारा समान गयब है अब वो लारा को फोन करता है पर लारा का फोन मेनेजर उठाता है और जोल से बोलता है मैंने ही तुमारा समान चुराया है वो मेनेजर से रिक्वेश्ट करता है कि वो उसका सारा समान आपस आने वाले थे फिर मैनेजर सारा समान लेकर घर के बाहर आता है और कहता है तुमने अपने बिजनेस से जो भी पैसे कमाए वो तुम मुझे दे दो अब जोल सारे पैसे मैनेजर को दे देता है फिर जोल अपने दोस्त के साथ फटा फट सारे समान ऐजिटिस कर देता है फिर उनके पेरेंट्स घर आते हैं और उसकी मॉम कहती है तुमने मेरे एंटिक पीस पर क्रैक डाल दिया है। फिर फिल्म के लास्ट सीन में हम देखते हैं जो की मुलाकात लारा से होती है और वो अपने फ्यूचर प्लान को डिस्कस कर रहे होते हैं और इसी के साथ मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग मुचुँ